Hello friend, welcome to the channel solution. आज के इस Animation वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके sterilization के अंदर जो second type of heat sterilization है, that is moist heat sterilization, और इसके अंदर सबसे ज़्यादा यूजफुल होने वाले एक इंस्ट्रूमेंट की जिसका नाम है आपका autoclave. ये autoclave क्या है, कैसे काम करता है, इसका वर्किंग प्रिंसिपल क्या है, ये हमने ऑलरेडी हमारे लेक्चर वीडियो में डिस्कस किया हुआ है। आज के इस छोटे से लेकिन इंपॉर्टेंट और इजी Animation में ये देखने वाले हैं कि इसकी असेंबलिंग कैसी होती है, इसके पार्ट्स कौन-कौन से हैं और हर एक इंडिविजुअल पार्ट्स के क्या-क्या रेस्पेक्टिव फंक्शन होते हैं। यहाँ पे आप ओवरऑल इमेज देख रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का presentation with small but important PowerPoint presentation. अगर हम बात करते हैं autoclave की, तो हमको एक सिंपल सा बेस प्रोवाइड करना पड़ता है ताकि इस बेस पे आप अपने autoclave को रख करके इसके ऊपर उन ऑब्जेक्ट को लोड कर सकें जिसमें से आपको माइक्रोऑर्गेनिज्म रिमूव करना है। सो यह हमारा बेस हुआ और हमारे बेस के ऊपर autoclave का बेस रखा जाता है। ये एक मेटल जैकेट का बना हुआ होता है। मेटल जैकेट कहने का मतलब है इसमें आपके एल्यूमिनियम और आयरन के कॉम्बिनेशन होंगे, मल्टीपल लेयर इस पे होगी। मल्टीपल लेयर का बेनिफिट ये होता है कि इसमें इसकी जो स्ट्रेंथ है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है और इन केस ऑफ एक्सीडेंटल जहाँ पे इसके अंदर वेपर का प्रेशर काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा तो ऐसे सिचुएशन में जो ब्लास्टिंग होने की संभावना होती है इसे हम काफ़ी हद तक कम कर सकते हैं अगर इस मेटल की क्वालिटी और मेटल के जो नंबर ऑफ प्लेट्स हैं इनको हम बढ़ा सकें तो। तो ये autoclave का बेस हुआ। अब हम बात करने वाले हैं सेकंड पार्ट की। तो ये autoclave के अंदर जो ऑब्जेक्ट आप रखने वाले हो जिसके हमको स्टरलाइज करनी है उसको रखने का ये ट्रे है। तो ये जो आपका ट्रे है this is called tray for object, और इसे हम ऑब्जेक्ट ट्रे या ट्रे होल्डर के रूप से भी जान सकते हैं। अगला जो हमारा पार्ट है वह है हीटर, या इसे को हम लोग बोल सकते हैं हीटिंग कॉइल। क्योंकि autoclave एक ऐसा मशीन है जो कि टेम्परेचर प्रेशर के हिसाब से काम करता है। उसके काम करने का जो प्रिंसिपल है वो यही है कि वो एक टेम्परेचर के साथ में एक प्रेशर बिल्डअप करता है और ये जो प्रेशर और ये जो टेम्परेचर है वो आपके ऑब्जेक्ट में अगर कोई माइक्रोऑर्गेनिज्म प्रेजेंट है तो उसके प्रोटीन को कोएगुलेट कर देता है। तो इस हीटिंग कॉइल को जब हम ऑन करते हैं, करंट सप्लाई करते हैं, तो ये हीटर कॉइल ऑन हो जाता है और इसके कारण से इसमें जो वाटर प्रेजेंट है जिसको आप अभी देख रहे हैं, ये वाटर हीट को एक्सेप्ट करना स्टार्ट करता है। जब हीट आगे बढ़ेगी आपके प्रोसेस के थ्रू तो ये वाटर के मॉलिक्यूल आगे जा करके वेपर में कन्वर्ट होना स्टार्ट करेंगे। तो ये हमारा जो सेकेंड पार्ट हुआ वह है हीटिंग कॉइल का। अगला जो पार्ट है वह है हमारा वो ऑब्जेक्ट जिससे हम किसी भी दिए गए माइक्रोऑर्गेनिज्म को रिमूव करना चाहते हैं। बेसिकली अगर हम बात करते हैं autoclave की, तो autoclave में प्रेशर और टेम्परेचर दोनों पार्टिसिपेट करते हैं, इसलिए हम इसके अंदर केवल ऐसे ऑब्जेक्ट को रख सकते हैं जो कि टेम्परेचर को सह सकता हो और मॉइस्चर के प्रदेश में उसके नेचर में कोई तरह का डिटोरिएशन ना देखने को मिले। तो यहाँ पे हम ग्लासवेयर को जनरली रखते हैं और ग्लासवेयर के साथ साथ मेटल के जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं, जो लिनन कपड़े हैं, उनको भी यहाँ पे रख सकते हैं। सो आप यहाँ पे देख रहे हो कि हमने यहाँ पे बीकर रखा है, कोनिकल फ्लास्क रखा है और सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट के रूप में सीजर को भी रख सकते हैं।
इस ऑब्जेक्ट के अंदर ये जो ऑब्जेक्ट है ये क्या है, ये आपका ऑब्जेक्ट टू बी स्टेरिलाइज्ड है। ऐसा ऑब्जेक्ट है जिससे हमको ऑब्जेक्ट में से microorganism अगर प्रेजेंट हो तो हटाना हो। बेसिकली क्या होता है कि इस इस ऑब्जेक्ट में ये जो लाल लाल डॉट मैं बना रहा हूँ वे रिप्रेजेंट कर रहे हैं microorganism को। तो हो सकता है कि इस ऑब्जेक्ट में कोई ना कोई microorganism हो, तो इस प्रोसेस से हम उसको रिमूव करेंगे। नेक्स्ट पार्ट क्या है, हमारा लिड है, या इसे हम कवर भी बोल सकते हैं। हमको यहाँ पे प्रेशर डेवलप करना है, इसलिए ऊपर में लिड या कवर तो लगाना पड़ेगा ताकि आपके जो वाटर है वो बॉईल होंगे तो उनका प्रेशर बिल्डअप हो सके। सो this is lid, या ऐसा हम autoclave का कवर भी बोल सकते हैं। इसके बाद दूसरा जो इंपॉर्टेंट पार्ट है वह है विसिल्स। इसे हम लोग जनरली रिलीज वॉल्व के नाम से भी देखते हैं किसी किसी बुक में। जब पानी गर्म होगा और गर्म होने के बाद यहाँ पे वेपर बनने लगेंगे तो ये वेपर अंदर चूंकि ये पैक्ड है, कवर बंद है, तो ये वेपर पूरा अंदर यहाँ पे पैक हो जाएगा। और जब तक वेपर का प्रेशर इतना सफिशिएंट है कि वो एस्केप नहीं कर सकता तो ये अंदर वेपर का प्रेशर डेवलप होता जाएगा। ये वेपर के प्रेशर बड़े तेजी से काइनेटिक एनर्जी को फॉलो करते हुए, हीट को फॉलो करते हुए ऊपर से नीचे और नीचे से ऊपर, इवन कहना चाहिए कि हर एक डायरेक्शन से आपके ऑब्जेक्ट पे पड़ेंगे और इस ऑब्जेक्ट में प्रेजेंट microorganism के प्रोटीन को डिटेरियोरेट करेंगे। लेकिन एक पर्टिकुलर टाइम के बाद जब इसका प्रेशर बिल्डअप ज़्यादा होने लगेगा तो चांसेस हैं कि ये ब्लास्ट हो सकता है। तो एक्सेस प्रेशर को रिलीज करने के लिए हम यहाँ पे विसिल्स का यूज करते हैं। विसिल्स एक्सेस प्रेशर को रिलीज करेगा, थोड़ी देर बाद वापस अपने पोजीशन पे आ जाएगा, तो हमारा प्रेशर फिर से बिल्डअप होना स्टार्ट करेगा। इसके बाद जो दूसरा पार्ट इंपॉर्टेंट है सेफ्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से, ये है हमारा safety valve. Safety valve as its name indicate एक ऐसा रबर का वॉल्व होता है जिसका पर्पस ये है कि किसी कारण से अगर आपका विसिल चोक हो गया हो और इस चोक होने के कारण से अगर अंदर का वेपर प्रेशर बाहर ना निकल पा रहा हो, इससे तो आपका जो कुकर, कुकर हो या फिर आपके autoclave का जैकेट हो वो बस्ट हो सकता है, ब्लास्ट होने के भी पूरे चांसेस हो सकते हैं और इससे सीवियर एक्सीडेंट हो जाएगा। तो ऐसे कंडीशंस को अवॉइड करने के लिए छोटा सा प्लास्टिक का या रबर का एक हिस्सा हुआ होता है जो कि एक्सेस प्रेशर पड़ने पे थोड़ा सा फट जाता है और यहाँ से पूरा प्रेशर रिलीज हो जाता है, जिसके कारण से ब्लास्टिंग संभावना काफी हद तक कम हो जाती है। सेफ्टी वॉल्व के बाद अगला जो सबसे जरूरी पार्ट है वह हमारा ये है प्रेशर गॉज। प्रेशर गॉज का काम क्या है? प्रेशर गॉज का जो काम है वो इंडिकेट करना है कि आपने जिस autoclave के अंदर ऑब्जेक्ट को रखा है उसको उसके प्रोटोकॉल के हिसाब से टाइम वर्सेस प्रेशर वर्सेस, अ, जो मिनट का रेशियो है, टेम्परेचर का रेशियो है, उसको पूरा कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है। एक ट्रेडिशनल autoclave में जो जनरली कॉलेज लेवल में पाए जाते हैं उसमें टेम्परेचर की कोई यूनिट नहीं होती, बल्कि उसमें हम प्रेशर को एडजस्ट करते हैं या प्रेशर को मेजर करते हैं। तो ये प्रेशर गॉज एक छोटा सा ऐसा एनालिटिकल मीटर है जो अंदर के प्रेशर का यूनिट दिखाता है। ये प्रेशर जब रिलीज होते रहेंगे तो ये अंदर कितने प्रेशर तक पहुंच चुका है इसकी जानकारी आपको इस प्रेशर गॉज से मिलेगी। प्रेशर के बढ़ने के अकॉर्डिंगली ये आपकी क्लॉकवाइज मूवमेंट करेगा। तो देख सकते हैं कि आपका जो होल्डिंग टाइम है कितना रखना है वो यहाँ से देख करके आप एडजस्ट कर सकते हैं।
आगे हम बात करते हैं, तो अगर हमारे इस ऑब्जेक्ट में कोई माइक्रोऑर्गेनिज्म प्रेजेंट है लाइक दिस, तो अब क्या होगा, अगर इसमें कोई माइक्रोऑर्गेनिज्म प्रेजेंट है तो हमारे हीट और वेपर इन दोनों को कंबाइंड रूप से autoclave में यूज करने के बाद इनका जो प्रोटीन है, अब देखिए ये हमारा माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, सपोज ये bacteria है, और ये जो autoclave का मेथड है इसमें bacteria के दोनों फॉर्म यानी कि आपका वेजिटेटिव एज वेल एज आपका spores फॉर्म दोनों के लिए इफेक्टिव है। तो ये हमारा bacteria है, ये bacteria के जेनेटिक मटेरियल है और ये bacteria के जो फ्लैजिला वगैरह है वो है। तो हम जब इस पे हीट और टेम्परेचर अप्लाई करते हैं तो इसके जो प्रोटीन है वो कोएगुलेट हो जाते हैं और प्रोटीन के कोएगुलेट हो जाने की वजह से वो bacteria सर्वाइव नहीं कर पाता। कुछ इस तरीके से देखेंगे अगर, तो हमने एक रफ example लिया हुआ है कि एक कच्चे अंडे को, एक कच्चे एग को बिना बॉईल किए अगर आप देखेंगे तो उसमें एल्बुमिन होगा और उसमें योक भी होगा। लेकिन अगर इसी को हम कुकर पे गर्म करते हैं तो आप देखते हैं कि ये जो लिक्विड पार्ट है वो सॉलिड पार्ट में कन्वर्ट हो जाता है, जो प्रोटीन है एल्बुमिन के फॉर्म में वो सॉलिडिफाई हो जाता है, दैट इज कोएगुलेट हो जाता है। तो बिल्कुल इसी तरीके से माइक्रोऑर्गेनिज्म में bacteria के जो प्रोटीन पार्ट होंगे वो इसी तरीके से कोएगुलेट हो जाएंगे और इनका यूज फिर bacteria अपने ग्रोथ सर्वाइवल के लिए नहीं कर पाएगा। तो ये था सिंपल सा वन टू वन Animation, बहुत एकदम कॉमन सी चीज़ों को यूज करते हुए। आई होप कि आपको समझ में आया होगा कि autoclave के बेसिक पार्ट्स क्या-क्या होते हैं और इंडिविजुअल पार्ट्स के क्या-क्या फंक्शन होते हैं। Thank you so much for watching this video. नमस्कार and please do take care of yourself.